श्रीगंगानगर जिले में प्रत्येक तहसील एवं उपखंड पर बनेगा सार्वजनिक बस स्टैंड। परिवहन मंत्री ने विधायकों से भूमि चिन्हीकरण में मांगा सहयोग। चिन्हित होगी 300 गुना 250 फीट क्षेत्रफल भूमि। राजस्थान सरकार के एक ताजा फैसले से श्रीगंगानगर जिले के राजस्थान राज्य परिवहन निगम की बसों की सुविधा से वंचित क्षेत्रों को रोडवेज सुविधा मिलने की उम्मीद बंधी है। इस निर्णय के तहत राज्य सरकार ने पूरे प्रदेश में रोडवेज की बसों के माध्यम से गांव-गांव में सुगम, सस्ती एवं सुरक्षित परिवहन सेवा प्रदान करने के लिए हर तहसील एवं उपखंड पर सार्वजनिक बस स्टैंड स्थापित करना तय किया है। परिवहन मंत्री ने सभी विधायकों को पत्र लिखकर उनके विधानसभा क्षेत्र में तहसील एवं उपखंड पर सार्वजनिक बस स्टैंड के लिए निःशुल्क भूमि चिन्हित करने का आग्रह किया है। परिवहन मंत्री के आग्रह के अनुसार श्रीगंगानगर जिले के सभी विधायक तहसील एवं उपखंड स्तर पर सार्वजनिक बस स्टैंड के लिए निःशुल्क भूमि चयनित करने में सहयोग करेंगे। परिवहन मंत्री ने सभी विधायकों को पत्र लिखकर अनुरोध किया है कि वे ऐसे उपखंड एवं तहसील पर जहां राजस्थान परिवहन निगम के बस स्टैंड नहीं है, वहां पर उपयुक्त स्थान पर कम से कम 300 गुना 250 फीट क्षेत्रफल भूमि राजस्थान परिवहन निगम को जिला कलेक्टर के माध्यम से निःशुल्क आवंटन कराने के प्रयास करें। उन्होंने इस भूमि पर सार्वजनिक बस स्टैंड बनवाने के लिए विधायक स्थानीय निधि कोष से बस स्टैंड का निर्माण कराने की कार्यवाही में सहयोग करने का अनुरोध किया है। गौरतलब है कि प्रदेश में ग्रामीण परिवहन सेवा को पुनः प्रारंभ करने के लिए कवायद की जा रही है। इसके लिए नए रूट्स के लिए सर्वे एवं रोडवेज में नई बसों की खरीद प्रक्रियाधीन है। बस सेवाओं के सुदृढ़ीकरण के लिए हर तहसील एवं उपखंड पर सार्वजनिक बस स्टैंडों के रूप में आधारभूत संरचना के विकास के प्रयास किए जा रहे हैं।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।